टॉप स्पीड और माइलेज ज़रूर से बताना है आपने कितना निकाला है अपनी आर एस टू हंड्रेड से। So hey guys welcome back to the new video. So आज का वीडियो अपना होने वाला है Bajaj Pulsar R S two hundred के बारे में, बाइक के बारे में सब कुछ इन डिटेल आज अपन लोग वीडियो में बात करने वाले हैं। बाइक लेने की प्लानिंग कर रहे हो तो वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखना। स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो प्राइसिंग के साथ। So on road Jaipur R S two hundred cost करने वाली है टू पॉइंट ज़ीरो फोर, दो लाख चार हज़ार ऑन रोड जयपुर आपका प्राइस रहेगा आर एस टू हंड्रेड का। अब आप लोगों को पता ही है नेकेड और फेयर्ड वाला यहाँ पे सेटअप रहता है एन एस और आर एस में। कलर ऑप्शन टोटल तीन अवेलेबल रहते हैं आर एस टू हंड्रेड में। आज के लिए अपने पास ग्रे कलर अवेलेबल है, इसके अलावा एक रहता है मैट रेड और एक रहता है वाइट, जिसमें कि रेड का कॉम्बिनेशन भी दोनों ही कलर ऑप्शन में आ जाता है। बट सबसे ज़्यादा रनिंग कलर ना यही वाला रहता है जो कि ग्रे और एक मैट ब्लैक वाला टोन रहता है ना, तो एक प्रॉपर डार्क वाला फील यहाँ पे अपना आने वाला है। स्टार्ट करते हैं क्या कुछ बाइक में आप लोगों को मिल जाता है। तो फ्रंट में यहाँ आ जाता है अपना नंबर प्लेट का होल्डर, इस टाइप से एक वाइजर है। आफ्टर मार्केट काफ़ी सारे पार्ट्स अवेलेबल रहते हैं। यहाँ आर एस टू हंड्रेड एक काफ़ी अच्छा खासा मॉडिफिकेशन का पोटेंशियल ना इस बाइक में रहता है। आर वन फाइव जैसे ही इसके भी काफ़ी कुछ एसेसरीज आफ्टर मार्केट अवेलेबल रहता है। फोल्डेबल रियर व्यू मिरर है जो कि अभी प्रॉपर ना अपनी फोल्डेड पोजीशन पे है, तो ये एक ओवरव्यू आप लोग चेकआउट कर सकते हो। लाइटिंग सेटअप कॉम्बिनेशन में है हेलोजन और एलईडी, एलईडी में डीआरएल और एलईडी में ही इंडिकेटर है। हेडलैम्प मिल जाता है ड्यूल प्रोजेक्टर विथ हेलोजन। अभी आगे चल के स्टार्ट करके एग्जॉस्ट नोट भी और लाइटिंग का थ्रो भी आप लोगों को मिल जाने वाला है। इस टाइप से कुछ की का लेआउट है, वेव की यहाँ पे मिलेगा। इग्निशन अपना ऑन हो चुका है, इग्निशन के साथ इस टाइप से एलईडी डीआरएल अपना ऑन रहेगा। सो ये कुछ लेआउट आ रहा है। हजार्ड यहाँ पे नहीं अवेलेबल रहता, जो कि इस बाइक का मेजर कॉम्पिटिशन हो जाता है ना आर वन फाइव, पावर के अकॉर्डिंग नहीं, प्राइसिंग के अकॉर्डिंग वहाँ पे हजार्ड अवेलेबल रहता है, बट बजाज ना हजार्ड अवेलेबल नहीं करवाता है इस बाइक में। सेंटर में भी एक ग्रे वाला पार्ट आ जाएगा, प्लस ये अपना रहता है ग्लॉसी ब्लैक में। सो एक डार्क थीम यहाँ पे प्रॉपर ना को मिल जाने वाला है। टेलीस्कोपिक सस्पेंशन सेटअप ही है और सभी कलर ऑप्शन में फ्रंट मड गार्ड जो आपका ये इसी थीम में रहेगा, यानी कि कार्बन वाला लेआउट आ जाता है और मैट ब्लैक में ही, चाहे कोई भी कलर लो तीनों में से फ्रंट मड गार्ड आपका इसी सेटअप में मिलेगा। ड्यूल चैनल एबीएस के साथ बाइक आती है तो एबीएस के एक स्टिकर आ जाता है। टेलीस्कोपिक सस्पेंशन सेटअप है, ये ट्रेवल आप लोग देख सकते हो। एंड्योरेंस का सस्पेंशन यहाँ पे मिल जाने वाला है। बाइब्री की ब्रेकिंग है, फ्रंट भी और रियर भी। इस टाइप से ये आपका पेटल डिस्क फ्रंट में मिल जाता है 300 हंड्रेड एम एम का, 300 सौ M M ByBre braking, dual channel ABS. MRF tubeless tyre यहाँ पे मिलेगा अपने को। फ्रंट में टायर की ग्रेडिंग है हंड्रेड एटी सेवनटीन, हंड्रेड सेक्शन का सेवनटीन इंचेस का एमआरएफ ट्यूबलेस टायर का पैटर्न कुछ इस टाइप से है। ये रहा अपना मडगार्ड और ये रहा अपना अलॉयज़ का लेआउट। सभी कलर ऑप्शन में अलॉयज़ रहेगा मैट ब्लैक में ही।
स्टिकरिंग वाला पार्ट आ जाता है और रिफ्लेक्टर है जो कि मैंडेटरी वाला पार्ट अपना आ जाने वाला है। क्लच का व्हील काफ़ी लाइट है, इस टाइप से क्लच लीवर है, ये रहा रबर कवरिंग के साथ और ब्रेक लीवर कुछ इस टाइप से है। स्विचेस सब कुछ आपको यहाँ पे इल्यूमिनेशन वाला ही सेटअप ये देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा एक फीचर हो जाता है। साइड प्रोफाइल से फुली फेयर्ड लुक तो है ही, कवरिंग काफ़ी अच्छा एरिया है। सीट हाइट ज़्यादा नहीं है, 810 mm, 810 mm का टोटल सीट हाइट है। सीट का पैटर्न सेम वही पहले जैसा ही स्प्लिट में सीट है। कुशनिंग थोड़ा बहुत सॉफ्टर साइड पे है, बट इतना ज़्यादा भी सॉफ्ट इसको अपन लोग कंसीडर नहीं करेंगे। 810 mm टोटल सीट हाइट। एक स्क्रैचेस से प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे गार्ड भी मिल जाता है और यही आपका ना ट्रैक्शन पैड का भी काम करेगा, थोड़ा सॉफ्टर ये अपना फील होता है, जो कि काफ़ी अच्छा एक प्रॉपर इसको बना देता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी टोटल रहेगा थर्टीन लीटर, तेरह लीटर। फाइबर कवरिंग और पल्सर की यहाँ पे प्रॉपर ब्रांडिंग आ जाती है। फ्यूल कैप कुछ इस टाइप से है। ई ट्वेंटी की होल पे कवरिंग, इग्निशन अपना रेगुलर जगह पे ये clip on handle bar raised वाला यहाँ पे सेटअप ये मिलेगा। मैट ब्लैक वाला काफ़ी यूज़ यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा। स्टिकरिंग काफ़ी मिनिमम है। फ्यूल टैंक पे अपन लोग देख ही चुके हैं, एक वाइट वाला पार्ट आ जाता है फ्रंट से देखने में 200 और रियर फेयरिंग पे आ जाता है आर एस टू हंड्रेड। बाकी एक ये थोड़ा सा वाइट और ग्रे वाला कॉम्बिनेशन भी है, बैकग्राउंड रहता है अपना मैट ब्लैक। इस टाइप से कुछ एग्जॉस्ट का लेआउट है, कह सकते हैं अंडर वैली भी है और एक छोटा पार्ट यहाँ पे फील होगा। एग्जॉस्ट नोट इस बाइक का ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। रियर सस्पेंशन मोनोशॉक है, एंड्योरेंस का ही with nitrox multiple way adjustment के साथ। रियर में आ जाता है अपना ड्यूल में टायर हगर, वही फ्रंट के तरह ही यहाँ भी कार्बन वाला लेआउट आपको फील आने वाला है। ये वाला पार्ट आप लोग रिमूव भी कर सकते हो। रियर टायर की बात करते हैं सो वही एक तो एम आर एफ ट्यूबलेस ही है। टायर की ग्रेडिंग है रियर की वन थर्टी सेवेंटी सेवनटीन और एंड्योरेंस का अलॉय है जिसकी की प्रॉपर मार्किंग भी यहाँ पे अवेलेबल रहेगा। रियर ब्रेकिंग भी बाइब्री है। रियर डिस्क का साइज़ है टू थर्टी एम एम, दो सौ तीस एम एम। रियर में अपना डिस्क मिल जाता है। वही अगेन पेटल डिस्क ये भी रहेगा और बाइब्री का ही सेटअप है। फुट पैक पिलियन के लिए कोई कवरिंग नहीं है, राइडर के लिए रबर कवरिंग मिल जाती है जिससे कि वाइब्रेशंस आपको फुट पे काफ़ी कम फील होगा। बाइक का फ्रेम भी यहाँ से विजिबल है। ये रहा बाइक का इंजन, ऑयल चेक विंडो भी है, किक अवेलेबल नहीं है कैटेगरी के अकॉर्डिंग ही। और अच्छी चीज़ है जो कि ऑयल चेंज करने के लिए ये वाला पार्ट आपका ओपन है, जिससे कि बार बार ये वाला पार्ट ओपन करना ना रहे, बट फिर भी ऑयल फिल्टर अपना चेंज करने के लिए आपको ये वाला पार्ट सर्विस सेंटर के टाइम, सर्विस के टाइम अपना ये ओपन होगा। इस टाइप से कुछ अपना ब्रेक लीवर आ जाता है। रियर लुक बाइक का कुछ इस टाइप से है, काफ़ी लोगों को पसंद है रियर लुक। इस पे ना मिक्स्ड रिएक्शन रहते हैं, कई लोगों को ये पसंद आता है, कई लोगों को ये नहीं पसंद आता। टेल टाइडी वाला यूनिट ही आपका टेल लैंप है क्लियर ग्लास में, और ये अपना सेटअप रहेगा एलईडी में। नंबर प्लेट का बल्ब जो भी, ये भी आपको एलईडी में ही मिलेगा। ये रहा अपना नंबर प्लेट का होल्डर और इस टाइप से कुछ अपना बनता है बाइक का रियर लुक यहाँ आ जाता है एक एम्प्टी स्पेस जिसमें कि एलईडी लाइट्स भी आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो, जिससे कि काफ़ी अच्छा एक शेडो वाला पूरा ना प्रॉपर लेआउट रहेगा। थर्टीन लीटर फ्यूल टैंक है 810 mm का टोटल आपका सीट हाइट है। अपोजिट साइड कवर करते हैं, फिर आते हैं इंजन स्पेसिफिकेशंस पे, जो कि काफ़ी अच्छा ना इस बाइक का पावर ही है यार। एक अपडेट के बाद पे तो फीचर्स के मामले में यहाँ कुछ नहीं है। एक आफ्टर मार्केट एसेसरीज मिल जाती है, जिसके लिए भी आप ही पे करोगे। पावर है भाई जो आर एस को अभी तक चलाया जा रहा है, बट अब ये ना हाई टाइम आ चुका है कि बजाज को आर एस टू हंड्रेड में एक अच्छे खासे अपडेट की ज़रूरत है इस बाइक को ना, क्योंकि कॉम्पिटिशन्स काफ़ी कुछ ऑफर कर देता है। सेम ही प्राइस पे आप करिश्मा एक्स एम आर ले सकते हो, आर सी टू हंड्रेड थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है, ढाई लाख से ऊपर बैठ जाता है, बट करिश्मा एक्स एम आर है, आर वन फाइव है, आर वन फाइव में पावर कम रहता है बट फीचर्स इस बाइक से काफ़ी ज़्यादा है, या फिर कह सकते हैं कि अपने सेगमेंट से, अपने ऊपर के सेगमेंट से भी काफ़ी ज़्यादा फीचर्स आर वन फाइव में मिल जाते हैं। वही रीज़न है आजकल वो बाइक ना धूम मचाई हुई है, आजकल नहीं हमेशा से ही, बट अभी काफ़ी ज़्यादा आर वन फाइव का एक कहना पड़ेगा कि ना सेलिंग हो रही है, आर वन फाइव काफ़ी अच्छे नंबर्स में बिक रही है। अपोजिट साइड आ जाते हैं वापस आर एस टू हंड्रेड पे, नहीं तो ये बाइक बुरा मान जाएगी। साड़ी गार्ड छोटा पार्ट, चेन का सेटअप ओपन वाला, इस टाइप से कुछ इंजन का लेआउट है। अपोजिट साइड से साइड स्टैंड ही है, सेंटर स्टैंड यहाँ नहीं है, और एक सिंगल हेड में ही आपका गियर लीवर भी यहाँ पे मिलेगा। सीट ओपन करने के लिए ये की होल है। अब आ जाते हैं स्विचेस पे, तो क्लच का फील थोड़ा सा लाइटर साइड पे ही है, रबर कवरिंग, यहाँ पे जाता है एक अपना पास वाला स्विच जो कि वर्किंग रहेगा। तो इस टाइप से कुछ हेडलैम्प का थ्रो ये सिंगल प्रोजेक्टर अपना ऑन है, हाई बीम लो बीम वाला एक स्विच यहाँ है, इंडिकेटर इस टाइप से ये अपना हॉर्न रहेगा सिंगल बजर में। रेज्ड में क्लिप ऑन हैंडल बार यहाँ पे मिलेगा, जिसकी वजह से काफ़ी upright sitting posture, R S two hundred, N S two hundred same सा ही पोस्चर आपको मिलेगा। राइट साइड पे किल स्विच है, देन अपना स्टार्टर आ जाता है इस टाइप से थ्रोटल बार एंड मेटल में। एम आई डी पर आ जाते हैं तो एम आई डी के चारों तरफ भी रैप अराउंड आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा, कार्बन वाला टेक्सचर देखने को मिल जाता है। एक विंडो है जिसमें कि सारी वार्निंग लाइट्स है। कॉम्बिनेशन में एम आई डी है, एनालॉग प्लस डिजिटल। एनालॉग में जाता है अपना टैकोमीटर यानी कि R P M meter, fuel gauge ये रहा डिजिटल में, गियर इंडिकेटर है, साइड स्टैंड डाउन की वार्निंग, क्लॉक है, स्पीडोमीटर डिजिटल में, ऑडोमीटर यहाँ पे अपना शो हो रहा है। आप चेंजेस करके देखते हैं। सो ये आ जाता है अपना trip one, trip two, D T, distance to M T और ऑडोमीटर। सो यही सब है। दो ट्रिप मीटर है, डी टी यानी कि रेंज मिल जाता है और ऑडोमीटर आ जाता है। बाकी gear indicator, side stand down की वार्निंग, ये अब नॉर्मल बात हो चुकी है। तो मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि अब ना बजाज को ज़रूरी हो चुका है आर एस को अपडेट करना, चाहे वो कलर ऑप्शन से हो, फीचर्स की तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा नीड है ही, कलर ऑप्शन की भी उतनी ही ज़्यादा यहाँ पे नीड है। तीन कलर ऑप्शन है बट इतने ज़्यादा वो ट्रेंडिंग नहीं है। येलो कलर जो आया करता था आर एस टू हंड्रेड में, काफ़ी लोगों के भाइयों के एक ना कमेंट आते हैं वीडियो पे कि येलो को रिटर्न आना चाहिए, जैसा कि करिश्मा में भी आया है। तो बजाज कुछ सोचो, ठीक है। आप कर लेते हैं बाइक को स्टार्ट और सुनते हैं एग्जॉस्ट नोट।
नहीं जी, बाइक में फ्यूल नहीं है और शोरूम में मैं हूँ सिंगल, क्योंकि देखो शोरूम बंद हो चुका है। सो यार एग्जॉस्ट नोट के लिए शॉर्ट आप लोगों को मिल जाएगा अपने चैनल पे, ऑलरेडी अवेलेबल, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा। सो वहाँ से आप लोग RS200 का एग्जॉस्ट साउंड सुन सकते हो। सो ये हो जाती है जी अपनी पूरा डिटेल्स कंप्लीट। अब बचता है इंजन स्पेसिफिकेशंस। सो इंजन यहाँ पे आप लोगों को मिल जाता है 199.5 सीसी का liquid cooled DTSI triple spark. Power रहने वाला है 24.5 एचपी का और 18.7 एनएम का टोटल टॉर्क है। टॉप स्पीड जो कंपनी क्लेम करती है वो लगभग रहती है 145 148 तक, बट ये बाइक ईजिली जाती है 150 अबव भी। आपका क्या टॉप स्पीड है RS200 से कमेंट करके अपना एक जो भी आपका नंबर है वो ज़रूर से मेंशन करना। माइलेज क्या कह सकते हैं कि कंपनी से एक क्लेम जो रहता है वो रहता है अपना 35 से अराउंड 40 के बीच, बट माइलेज भी आप लोग अपना ज़रूर से कमेंट करके बताना। टॉप स्पीड और माइलेज ज़रूर से बताना है आपने कितना निकाला है अपनी RS200 से कमेंट में। तो ये हो जाती है जी अपनी इंजन स्पेसिफिकेशंस भी कंप्लीट और सारी डिटेल भी RS200 के बारे में कंप्लीट। 2.04 ज़रूर से बताना है माइलेज, टॉप स्पीड क्या आपने अपनी RS200 से अचीव किया है और क्या बजाज को ज़रूरत अब आ चुकी है RS200 को अपडेट करना, ये चीज़ भी ज़रूर से मेंशन करना। मिलता अगले वीडियो के साथ इसी के नेक्स्ट डे। जब तक के लिए ध्यान रखो खुद का भी, घर वालों का भी और आपकी गाड़ियों का भी। Take care, bye bye.